चलिए बापको दिखाएंगे चनाफ से चुड़ी हुई पांच मिलिट में दस बड़ी खबरें कनाटक के हावेरी से टिकेट दिया गया है बीजीपी ने अपनी दूसरी लिस्ट में कई राजियों में कुछ नए चेहरों को जगह दी है तो कहीं पर पुराने नामों पर ही भरोसा जिताया है जिसमें सबसे पहले नाम आता है मंध्यप्रदेश का जहाँ पर बीजीपी ने लोगसवा चुनाव के लिए प्रत्याशों की दूसरी लिस्ट में कोई चौकाने वाला चेहरा गोशित ना करके फिर सब को चौका दिया है बची हुई पार्च सीटों में छिनवाडा ही एक ऐसी मात्र सीट है जहाँ पर पार्टी किसी भी तरह का फैस्था ले सकती थी लेकिन वहाँ पर कमलात के सामने दो बार विधान सवद चुनाव हार चुकी चेहरे को फिर मौका देकर गेम खेला है चेरा भले ही 44 साल के बिवेग बंटी सा हुका हो लेकिन यहाँ पर पूरी पार्टी चुनाव लड़ेगी लोकसवा चुनाव को लेकर राजनितिक दलों के तैयारिया तेज हो गई है बीजेपी कॉंग्रेस समीत करिदलों ने अपने उम्मीतवारों के नाम की घोशना करना शुरू कर दिया है और इसी बीच असुसुद्दीन ओवेसी की पार्टी ए आई-माई-म ने भी बिहार की लोकसवा सीटों पर चुनाव लड़ने का एलान कर दिया है सुत्रों के मताबिक ओवेसी की पार्टी बिहार की ग्यार है लोकसवा सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है आपको बता दे इन मेंसे कई सीटें बिहार की सीवांचल शुर्थ से आती हैं जहां पर अच्छी खासी आवादी मुस्लिम है लोकसवा, विधान सभा और पंचाय चुनाव एक साथ कराने की संभावना को लेकर बनी पूर्व राश्चपती रामनात कोविन के अध्यक्षता वाली समीती ने एक रिपोर्ट तयार कर ली है समीती वन नेशन वन एलेक्षन पर आज राश्चपती द्रौपदी मुर्मू को रिपोर्ट सौप सकती है सूतरों के बतावे किसम लोकसभा, विधान सभा और स्थानी नकाय चुनाव के लिए एक मतदाता सूची रखने की सिफारिश की जा सकती है साथी वन नेशन वन एलेक्षन के लिए सम्विधान में संशोधन की सिफारिश की भी संभावना है हर्याना के नए मुख्यमंत्री नायब सिंग सैनी ने विधान सभा में ध्वनी मत से फ्लो टेस्ट पास कर लिया है विश्वास प्रस्ताव में चर्चा के दौरान कॉंग्रेस नेता पूर्व सीम भूपिर सिंग गुटा ने सीक्रेट वोटिंग कराने की मांग की थी लेकिन स्पीकर ग्यांचन गुपता ने इसे नहीं माना फ्लो टेस्ट की बाद सदन की कारेवाही अनिश्चित काल के लिए स्थिगत कर दी गई इस पीच पूर मुखी मंतरी मनुहरलाल ने विधाय पत्सी स्तीफा दे दिया उनकी स्तीफे से खाली हुई करनाल सीट से अब सीम नयाप सिंग सेनी उप्छुनाव लड़ेगे सिदु ने कैंसर से पिड़ेत अपनी पत्नी के लाज के लिए समय देने और पत्नी के स्वास्त का हवाला देते हुए चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है जानकारी के मताविक कॉंग्रेस इस बार पंजाब के सभी मौजुदा सांस्तों को टिकेट दे सकती है भुजपूरी एक्टर और सिंगर पवन सिंग ने लोगसवा चुनाव 2024 लड़ने का एलान कर दिया है आपको पताने बीजीपी ने पवन सिंग को पश्य मंगाल के आसन सोल सीट से टिकेट दिया था लेकिन पवन सिंग ने चुनाव नहीं लड़ पाने की बात कही थी लोगसवा चुनाव को लेकर कॉंग्रिस ने बड़ा दाव खेला है राहुल गानी ने भारत जोड़ो न्याय आत्रा के दौरान महरास्ट के धुले में नारी न्याय स्कीम की कोश्चना थी और उसके साथ ही कॉंग्रिस अध्यक्ष मालेकार जुन खडगी ने एक वीडियो भी शेयर दिया है और कॉंग्रिस करस में कहना है कि नारी न्याय से देश की महिलाओं के लिए इस सम्रुद्धी का द्वार खुलेगा नारी न्याय के तहट किन सरकार की नौकरियों में महिलाओं को 50 फीस्दी हिस्दारी की भी बात इसमें सामने आई है और गरीब परिवारों की एक महिला को हर साल 1 लाग रुपए दिये जाने की बात भी इसमें शामिल है